टॉप बेस्ट गेमिंग स्मार्टफून अगर आपका वेड़ थर्डी फाउजन देख रहे हो यह वीडियो श्पेशली आपके लिए जादे समय कराब नहीं करते हैं बात कर दें नमबू फाइव की बात करूँ नमबू फाइव पर यार मैंने रखा नौचानी आपको फाइव जी स्मार्टफून मिल जाता है प्लस इसके डिस्प्ले कॉल्टइ भी अपर मिल जाती है तो सैमसंग के फून की खाजियत होती है इनके डिस्प्ले कॉल्टी बहुत अची होती है लॉंग पैंट्री लाफ मिल जाता है एंड इनका जो प्राइवेसी सिस्ट के साहथ देखने को मिलेंगे ओप्रेदिंशस्टर की बात को आपको एंड्रड guide 11 में देखने को मल जाएगा यहीं डीज़ ponieważ इप्तिक लिए पेश्य के साथ के साहथ चाल Kap systems accuracy मेंवी एफ गो आपको सेफ्ने को मिल जाते हैं एंड बैटरी देखने को मिल जाती है 25 वोड का आपको फास्ट चार्जर मिल जाएगा प्लस आई पी 67 वाटर एंड डर्स रेटिंग देखने को मिल जाती है मतलब आपका जो स्मार्टफून होगा वह वाटर पूफ होगा आप एक मीटर तक इसको पानी में डिप करके रख सकते हो आदे गंडे तक आपका फून बिल्कुल भी खराब नहीं होने वाला तो यार में स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया है सैंपसंग गलाक्सी ए फिफिटी टू के फून नया लौंच हुआ है प्लस बहुत ही ज्यादा सही है स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको बहुत ही ज्यादा तगड़ा मिल जाता अगर आपको कैमले करने की करने अच्छा नम्बो फो की बात करो नम्बो फो पर यार मैंने रखा है realme x50 pro को तो सबसे पहले भी मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपको फ्लैक्शिक पूर साथ तर देखने को मिल जाता है इसको नम्बो फो पर रखने का सिर्फ यह रीजन देखने को मिलता है कि इसका जो प्सक्राप आते हैं तो आप स्मार्ट फून के जा सकते हो आपको स्नाप्ट drenate ऐटेखने को मिल जाता है इसक这 तक कि लिग जादा स्वार्फी प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाते हैं आपको और सेड़ मिल जाएगा जिस पर आप 4K वीडियो शूट कर सकता आपको डूवल शैल्फी देखने को मिल जाती है 32 मेगापक्सल प्लस 8 मेगापक्सल लेकिन आपको सेल्फी में 4K आप्शेन नहीं मिलता आपको तो भी आप जा सकते हो लेकिन उसका प्राइज इंक्रीज हो जाएगा तो यहार मैंने बता दिया आपको वियल्मी एक्स 50 प्रो के तो भी अगर आप रियल्मी लगरो आपके लिए यह स्मार्टफून परफेक्ट डील हो जाएगा अगर आपका बज़िट 35,000 है तो आपके ल प्राइज रवेच में आपको 128GB स्टोरे के साथ यह स्मार्टफून देखने को उमिल जाता है तो भी अगर आप एपल लवर हो तो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि स्मार्टफून में एक मानिस प्राइज पाइज पाइंट द सब्सक्राइब आपको आइप 67 वाटर डर्स रेजिस्टन रेटिंग मिल जाती है तो वाटर प्रूप स्मार्टफून अगर पानीवगारा गिर भी जाता है तो कोई भी प्रॉब्लम इशू आपको नहीं आने बाला यह तीन वेड में देखने को मिलता है 3GB RAM के साथ देखने क मिलते है 64GB storage 128GB storage 256GB storage मैं आपको कहना जाता हूं अगर आपने iPhone SE की और जाना है आपने minimum 128GB storage की और जाना ही जाना है ठीक है जो कि आपके long time bit काम आ जेगा है so that's why मैं आपको कह रहा हूं तो आगे बात करते हैं तो अभी मैंने आपको iPhone SE के बारे में तो बता दिया आगे बात कर बार में देखने को मता है दोनों color इसको बहुत ही जादा suit करते हैं दोनों इसे ज भी आप लेना जाते हो भी आप ले सकते हो मैं आपको एकसे ब्लकुल भी निहाना वाला कि आप ब्लेक कलर में तो भी अगर आपने हार्ड कोर गीमिंग कर रही है आप इजली नॉर्मली कर सकते हो प्रेटी चास्तों की बातों को Android 11 देखने को मिल जाता है डिस्प्ले की बात करूं इसमें आपको इमोलेटी दिस्प्ले तो नहीं मिलती लेकिन आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है डिस्प्ले की गार्टी की ब्रेटारी की बात करते है तो आपको तो आप 55,000 एमेज की बैंट्री देखने को मिल जाता है त्रिपल काम्रा मिल जाता है जीस पर आप 8K विडू शूट कर सकते हो तो प्राइस की बात करूँ आपको थरी थाफुन के अप्रॉक्स देखने को मिल जाता है MI10T तो आप अगर इस स्मार्टफून के और जाना जाते हो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो आगे बात करते हैं No.1 की No.1 की बात करूँ No.1 पर यार मैंने रखा IQ 003 को तो सबसे पहले पर ही मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूँ कि यह स्मार्टफून तीन वेर्ड में देखती हो मिलता है 6GB RAM के साथ 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ जो भी आपके पढ़ियर में सेट बैठता है आप उसके और जा सकते हो जो स्मार्टफून आपको 5G देखनी को मिलेगा एंड इसके कलर अब बहुत प्यार हैं लेकिन और अरज कलर में यह ज्यादा सूट करता है अब यह आपको एक लाइव चाहिए तो यह स्मार्टफून भी आपके लिए पोफ़ाइड दील हो सकता है तो यह में स्पैसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये IQ 003 के तो यह अगर आपने स्मार्टफून के और जाना है आप इस स्मार्टफून के और भी जा सकते हो अगर आपने स्मार्टफून के उसे अचाहिए अगर आपने स्मार्टफून के हो जाना है वह आप जासकते हो लिंक वगारा मैंने प्रवाइड किया लेकिन अगर आपने IQ 003 के हो जाना है बहुत तगड़ा है अगर आपने MI10D की हो जाना है वह स्मार्टफोन भी मतलब कर लुक डिजाइन वाइस भी वह बहुत ही ज्यादा सही है तो आप देख लिए जो भी आपको सही लगता है आप लेसे लेकिन अगर मैं आपकी जगा होता है मैं जाता सैमसंग लाक्सी A52 किया तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर होतातीया अग्ए तो यार अभर आपको मेरी प्सक्राइब करता या वीडियो को type a channel खिर मेरी लोग करता है लोग कि भी इस्ताहँ पर फॉल गरा यार आपको पर फोटों अगर्ता हुआ हो शmomilly खरूँ पर दूट थे तो अवाट आ झाल झाल